तुम कैंची धाम वाले जो नीम करोली बाबा है उनके वो चमत्कारिक बुलेट प्रूफ कंबल के बारे में जानती हो?
हाँ जानती हूँ।
क्या जानते हो बताओ?
एक बार की बात है, फतेहगढ़ में एक बुजुर्ग कपल थे, बाबा के बहुत बड़े भक्त। उन्होंने बोले कि बाबा एक रात हमारे घर पर बिताइए, हमें आपकी सेवा करनी है। फिर बाबा उनके घर पर आए, बाबा को उन्होंने खाना खिलाया, आदर सत्कार किया, सोने के लिए एक बढ़िया बिस्तर बिछाया और एक कंबल भी दिया। बाबा वो कंबल ओढ़ के सो गए, लेकिन रात भर बाबा के कराहने की आवाज सुनाई देती रही, जैसा कि बाबा को बहुत तकलीफ हो रही हो।
और वो जो बूढ़े कपल थे उनको ऐसा लगा कि क्या हो गया है बाबा को, जाके उठाने की भी हिम्मत नहीं हुई।
हाँ, फिर सुबह का वक्त हुआ, बाबा ने वो कंबल उस ओल्ड एज कपल को दिए और बोले कि इसको जाकर ना किसी पानी में बहा देना।
हाँ, और वो काफ़ी ज़्यादा भारी हो गया था कंबल, उठा नहीं पा रहे थे वो लोग। और बाबा ने ये भी कह दिए थे कि डायरेक्टली नदी में जाना और विसर्जित कर देना।
और पानी में जैसे ही उन्होंने उस कंबल को विसर्जित किए हैं, उस कंबल से ढेर सारी गोलियां उनको निकलती हुई दिखाई दी। उस दिन वाला सब कुछ खत्म हो गया, बाबा अपने आश्रम चले गए। उसके कुछ दिनों बाद उस ओल्ड एज कपल का एक बेटा जो कि सेना में था, वो अपने घर पर आया और अपने माता पिता से क्या बताता है कि जब मैं युद्ध में था, एक रात दुश्मनों ने मुझे चारों तरफ से घेर लिए थे, लगातार मेरे ऊपर गोलियों की बारिश किए, लेकिन एक भी गोली मुझे लगी नहीं। ऐसा लग रहा था कि कोई कंबल है जो मुझे चारों तरफ से घेर के रखा है और सारी गोलियां वो कंबल अपने अंदर ले रहा है। जैसे उस लड़के के माता पिता ने ये बात सुने, वो तुरंत समझ गए कि बाबा ने उस रात कितना बड़ा चमत्कार उनको दिखाया।
हम्म, फिर तभी बाबा के बुलेट प्रूफ ब्लैंकेट का किस्सा पूरी दुनिया के सामने आया।